साथियों नमस्कार। panchang dekhna sikhe tatha jyotish bane चैनल में आप लोगों को हार्दिक स्वागत करता हूँ। साथियों, हमेशा की भांति आज हम लोग एक नई बात सीखने जा रहे हैं, जिसे आप लोग देखें, सीखें, समझें और अपने इष्ट मित्रों को बताएँ। तो हम लोग देर न करते हुए अपने विषय वस्तु पर चलते हैं। आज का विषय है नक्षत्र के नाम पर महीनों का नाम कैसे, यानी नक्षत्र पर ही नाम हमारे महीनों का भी रखा गया है। इसे हम कैसे समझेंगे, कैसे जानेंगे और कैसे किया गया, इसका निर्माण कैसे हुआ या उसका नाम कैसे रखा गया। तो हम लोग यह जानते हैं कि बारह मास के एक वर्ष होते हैं। तो बारह मासों के नाम आकाश मंडल में नक्षत्रों में से बारह नक्षत्रों के नामों पर रखे गए हैं। जिस मास की पूर्णिमा को आरंभ, अंत या मध्य में चंद्रमा दिखाई दे, उस मास का नाम होता है। यहाँ एक सारणी दिया हुआ है जिसे देखें महीनों का नाम पूर्णिमा के दिन चंद्रमा जिस राशि पर होता है। तो यहाँ मास हो गया और ये जो हुए ये हमारे नक्षत्र हुए और ये अंग्रेजी के महीने हुए। समझ गए? तो इस प्रकार हम लोग सीखेंगे। जैसे सत्ताईस नक्षत्र बताए गए हैं, यहाँ पर सत्ताईसों नक्षत्र का नाम दिया हुआ है, यहाँ पर बारहों महीना का नाम दिया हुआ है। तो कहने का मतलब है कि आकाश मंडल में नक्षत्रों में से, यानी इस बारहों मास के नाम पर नाम न आकाश मंडल में नक्षत्रों में से बारह नक्षत्र के नाम पर रखा गया है, जो बारह नक्षत्र यहाँ देख रहे हैं। आगे आप समझ जाएंगे। जैसे चैत्र महीना है तो हमारा जो है आज पूर्णिमा के आरंभ, अंत और मध्य में चंद्रमा दिखाई दे, जिस मास में चंद्रमा दिखाई दे उसी नाम पर रखा गया है। तो चित्रा, स्वाति, यानी चित्रा जो है, चित्रा के नाम पर चैत्र रखा गया। उसी प्रकार विशाखा, अनुराधा, विशाखा अनुराधा के नाम पर वैशाख रखा गया। और ज्येष्ठा और मूल, तो ज्येष्ठा के नाम पर ज्येष्ठ रखा गया। पूर्वाषाढ़, पूर्वाषाढ़ उत्तराषाढ़, तो उसी षाढ़ के आधार पर हमें आषाढ़ रखा गया।
और श्रवण घनिष्ठा शतभिष, तो सत श्रवण जब नक्षत्र आता है तो श्रवण के नाम पर ही श्रावण रखा गया। पूर्वा भाद्रपद, उत्तर भाद्रपद के नाम पर भाद्रपद रखा गया, यानी जो भादो महीना कहा जाता है। उसी प्रकार रेवती, अश्वनी और भरणी, तो रेवती के और अश्वनी भरणी के नाम पर यानी अश्वनी, अश्वनी के नाम पर आश्विन रखा गया, आश्विन जिसे कुआर कहते हैं। कृतिका और रोहिणी, कृतिका के नाम पर कार्तिक रखा गया। कृतिका जब आता है, जब कृतिका के समय आप देखते हैं कि चंद्रमा दिखाई देते हैं तो उसे हम, हम उसे, उसको कार्तिक महीना मानते हैं। मृगशिरा और आद्रा, मृगशिरा के नाम पर मार्गशीर्ष रखा गया, यानी जिसे अगहन कहा जाता है। अब आगे देखें पुनर्वस और पुख, तो पुख के नाम पर पौख, पौष रखा गया जिसे पूस कहते हैं। अश्लेषा और मघा, मघा के नाम पर माघ रखा गया। और पूर्वा फाल्गुनी, उत्तर फाल्गुनी तथा हस्त, इसके नाम पर फाल्गुन रखा गया। अब रही बात कि इसको हम समझें कैसे, यहाँ देखिए सीरियल से लिखा गया है सत्ताईसों नक्षत्र का नाम, चित्रा, विशाखा, ज्येष्ठा, पूर्वा भाद्र, खाड़, भाद्रपद, इस सीरियल से चलेगा। फिर उसके बाद स्वाति, अनुराधा, मूल, उत्तराखाड़, घनिष्ठा, इस प्रकार से क्रमवार लिख करके और समझ सकते हैं आप। अब रही बात कि ये जब चैत्र का महीना होता है उस समय अंग्रेजी का तारीख कौन होता है, तो मार्च और अप्रैल चैत्र में होता है। वैशाख में अप्रैल और मई, जेठ महीनों में मई और जून होता है, आषाढ़ में जून और जुलाई, श्रावण में जुलाई और अगस्त, भाद्रपद में अगस्त और सितंबर, आश्विन में सितंबर और अक्टूबर, उसके बाद कार्तिक में अक्टूबर और नवंबर, अगहन में नवंबर और दिसंबर, पौष में दिसंबर और जनवरी, माघ में जनवरी और फरवरी, और फाल्गुन में फरवरी और मार्च, फिर पुनः मार्च अगला साल चला आता है। इसी प्रकार हमको समझना चाहिए। इसी प्रकार बारहों महीनों का नाम नक्षत्र के आधार पर ही रखा गया है। साथियों, वीडियो यदि अच्छा लगता हो तो लाइक करें, शेयर करें तथा सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।